हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में कवर करेंगे यूपी स्पेशल जीके एबीटी के लिए स्पेशल है। फ्रेंड्स, वन लाइनर फॉर्मेट में यहाँ पर क्वेश्चन को रखा गया है। तो फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो, इसलिए वीडियो के एंड तक बने रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो फ्रेंड्स, आज का पहला प्रश्न यहाँ पर है कि नोएडा इंटरनेशनल ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का निर्माण किया जा रहा है, तो कहाँ पर किया जा रहा है? तो नोएडा ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का निर्माण जेवर गौतम बुद्ध नगर में किया जा रहा है। ठीक है, जेवर गौतम बुद्ध नगर में। अगला क्वेश्चन है कि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे किस जिले से होकर गुजरती है? तो फ्रेंड्स, यहाँ से दो टाइप के प्रश्न बनेंगे कि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे कितने जिलों से होकर गुजरेगी। तो फ्रेंड्स, पूर्वांचल एक्सप्रेस देखिए, लखनऊ, बाराबंकी, अमेठी, सुल्तानपुर, अयोध्या, अंबेडकर नगर, आजमगढ़, मऊ तथा गाजीपुर। ठीक है, इतने जिलों से होकर गुजरेगी जो कि पूर्वांचल एक्सप्रेसवे। तो आपके कितने जिले हो गए? One two three four five six seven eight nine. ठीक है, यानी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे आपके कुल नौ जिलों से होकर गुजरेगी। अब नौ जिले कौन कौन से हैं? अगर आप लखनऊ से चलते हैं तो लखनऊ से आप चलेंगे, फिर उसके बाद बाराबंकी आएंगे, देन आप अमेठी आएंगे, उसके बाद सुल्तानपुर, फिर अयोध्या, फिर अंबेडकर नगर, देन आजमगढ़, फिर उसके बाद मऊ, तब गाजीपुर। ठीक है, यानी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे कुल नौ जिलों से होकर गुजरती है। अब उसके बाद यहाँ से ये जिले आप देख लीजिए। ठीक है, इसमें से कोई एक जिला दे देगा, बोल देगा पूर्वांचल एक्सप्रेसवे किस जिले से होकर गुजरती है या किस जिले से होकर नहीं गुजरती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कि ग्राम पंचायतों द्वारा लगा यहाँ पर लगाया जाने वाला कर कौन सा है? तो ग्राम पंचायतों द्वारा कौन सा कर लगाया जाता है? तो स्थानीय मेलों पर कर लगाया जाता है। ठीक है, जो लोकल टैक्स होता है वह ग्राम पंचायतों द्वारा लगाया जाता है। यानी ग्राम पंचायतों द्वारा कौन सा कर लगाया जाता है? तो स्थानीय मेलों पर कर लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि सितार सितार और सुरबहार संगीत के इमदाद खानी घराना के लिए कौन जाना जाता है? तो किसे जाना जाता है? इटावा को, राइट। यानी सितार और सुरबहार संगीत के घराने के लिए कौन जाना जाता है? तो इटावा जिला को जाना जाता है। ठीक है, इटावा को। कौन सा घराना? इटावा घराना। अगला क्वेश्चन है कि भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना कब हुई? तो भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना 1975 में हुई। तो फ्रेंड्स देखिए, इसको हमने कलर कर रखा है क्योंकि यह क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना कब हुई? 1975 में हुई। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में मार मृदा जो है कहाँ पाई जाती है? उत्तर प्रदेश में मार मृदा बुंदेलखंड में पाई जाती है और इसके कौन से जिले संबंधित हैं? तो झांसी और हमीरपुर। तो उत्तर प्रदेश में मार मृदा कहाँ पाई जाती है? बुंदेलखंड में, यानी झांसी और हमीर में, हमीरपुर में।
अगला क्वेश्चन है कि शंभू महाराज को हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा दी किसने दी? तो शंभू महाराज को शास्त्रीय संगीत की शिक्षा किसने दी थी? तो रहीमुद्दीन खान ने दी थी। ठीक है, यानी शंभू महाराज को शिक्षा किसने दी? रहीमुद्दीन खान ने। अगला क्वेश्चन है कि मुड़िया पूर्णिमा मेला का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो मुड़िया पूर्णिमा मेला का आयोजन गोवर्धन मथुरा में किया जाता है। राइट, यानी गोवर्धन मथुरा में मुड़िया पूर्णिमा मेला का आयोजन किया जाता है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि प्रथम समाजवादी अभिनव विद्यालय खोला गया, तो प्रथम समाजवादी अभिनव विद्यालय कहाँ खोला गया? यह प्रयागराज में। राइट, यानी प्रथम समाजवादी अभिनव विद्यालय कहाँ पर खोला गया? प्रयागराज में, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है कि वह जनजाति जो बहुविवाह व्यवस्था को आचरित करती है तो वह कौन सी यहाँ पर जनजाति है? तो जौनसारी, जौनसारी जनजाति जो है बहुविवाह प्रथा को जो है आचरित करती है। अगला क्वेश्चन है कि काशी विद्यापीठ के संस्थापक कौन है? तो काशी विद्यापीठ के संस्थापक बाबू शिव प्रसाद गुप्त हैं। फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन मोस्ट रिपीटेड है, ठीक है, तो बाबू प्रसाद गुप्त हैं। तो काशी विद्यापीठ के संस्थापक कौन है? बाबू शिव प्रसाद गुप्त। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए 2015 में प्रथम ट्रेवल मार्ट का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो यह लखनऊ में किया गया था। ठीक है, कहाँ पर? लखनऊ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में कुल केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है? तो उत्तर प्रदेश में कुल केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या 6 है। अगला पॉइंट है कि उत्तर प्रदेश में सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालय कौन कितने हैं? तो उत्तर प्रदेश में सामान्य केंद्रीय विश्वविद्यालय की संख्या 4 है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में परंपरागत भूमि मापन इकाई कौन सी है? तो उत्तर प्रदेश में परंपरागत भूमि मापने की इकाई बीघा है, यानी उत्तर प्रदेश में परंपरागत तरीके से जो भूमि का मापन किया जाता है वह है बीघा। अगला क्वेश्चन है कि रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? तो रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग हथकरघा उद्योग है। कौन सा है? हथकरघा उद्योग जो है रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश ने उच्चतम औद्योगिक वृद्धि दर अंकित की, तो उत्तर प्रदेश ने उच्चतम औद्योगिक वृद्धि दर अंकित की 10वीं पंचवर्षीय योजना में। ठीक है, 10वीं पंचवर्षीय योजना में उत्तर प्रदेश ने उच्चतम औद्योगिक वृद्धि दर अंकित की, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में मूल्यवर्धित कर यानी जिसे वैट कहा जाता है, वैट का मीन्स हो गया आपका वैल्यू एडेड टैक्स। ठीक है, वैट का मीन्स क्या हो गया? वैल्यू एडेड टैक्स हो गया। तो यह उत्तर प्रदेश में कब लागू हुआ? तो 1 जनवरी 2008 से उत्तर प्रदेश में वैट लागू हुआ।
अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में एक रेल कोच फैक्ट्री की स्थापना की जा रही है, तो यह स्थापना कहाँ पर की जा रही है? तो उत्तर प्रदेश में एक रेल कोच फैक्ट्री की स्थापना की जा रही है लालगंज रायबरेली में। कहाँ पर? लालगंज रायबरेली में जो है उत्तर प्रदेश में एक रेल कोच फैक्ट्री की स्थापना की जा रही है। अगला क्वेश्चन है कि कृषि श्रम उत्पादकता सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? तो कृषि श्रम उत्पादकता सबसे ज़्यादा पश्चिमी उत्तर प्रदेश में है। कहाँ पर है? पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कृषि श्रम उत्पादकता सबसे अधिक है। अगला क्वेश्चन है कि गंगा, यमुना, गोमती एवं झेलम नदियों में से एक उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती है, यानी गंगा, यमुना, गोमती एवं झेलम में से कौन सी एक नदी उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती है? तो झेलम नदी जो है उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती है, बाकी आपकी गंगा, यमुना, गोमती जो है यह उत्तर प्रदेश से गुजरती है। अगला क्वेश्चन है कि <clears throat> कि भारत में चावल कृषि क्षेत्र में उत्तर प्रदेश की कोटि है, यानी चावल के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो यह पहला स्थान है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश की 2013 की कृषि नीति में कृषि विकास दर कितनी निर्धारित की गई थी? तो 5.1% निर्धारित की गई थी। ठीक है, कितनी? 5.1%। अब देखिए यहाँ से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। कह रहा है कि उत्तर प्रदेश में सिंचाई के मुख्य साधन को अवरोही क्रम में दर्शाना है। तो फ्रेंड्स एबीटी का पेपर है, यानी एबीटी यानी सिंचाई विभाग का पेपर है। तो फ्रेंड्स इसके लिए आपका प्रश्न जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो उत्तर प्रदेश में सिंचाई सिंचाई के जो प्रमुख साधन है उसके अवरोही क्रम नीचे दिए गए हैं। पहला है नलकूप के माध्यम से, देन उसके बाद नहर, फिर तालाब एवं कुएं, फिर अन्य साधन। यानी सबसे पहले नलकूप से किया जाता है, उसके बाद नहर से, फिर इससे कम जो है तालाब से, फिर अब जो है अन्य साधन। ठीक है, यानी इस क्रम में आप याद रखिए इसको। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल कौन सी है? तो उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल जो है गन्ना है। ठीक है, कौन सी है? गन्ना है। फ्रेंड्स अगर इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram का लिंक दिया गया है, आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर पीडीएफ इसका सेंड कर दिया जाएगा। ठीक है, तो आप इजीली वहाँ से रिवाइज कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है, तो प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया है? चित्रकूट में। ठीक है, प्रथम विकलांग विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थापित किया गया है? चित्रकूट में स्थापित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट कॉलेज की स्थापना की गई है, तो गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट कॉलेज की स्थापना कहाँ की गई है? लखनऊ में की गई है। ठीक है, कहाँ पर? लखनऊ में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना का केंद्र स्थित है, कहाँ पर स्थित है? लखनऊ में स्थित है, ठीक है, जिसको सीएडी भी कहा जाता है, यानी कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग भी कहा जाता है। तो कई बार ऐसे पूछता है कि सीएडी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो आपको बताना होगा कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश का एकमात्र मुफ्त विश्वविद्यालय जाना जाता है, तो उसका नाम क्या है? राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन मुफ्त विश्वविद्यालय। तो फ्रेंड्स आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन मुफ्त विश्वविद्यालय कहाँ पर है, ठीक है। आज के लिए एस डब्ल्यू है, तो आपको बताना है कि उत्तर प्रदेश का एकमात्र मुफ्त विश्वविद्यालय जो कि राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन मुफ्त विश्वविद्यालय है, यह कहाँ पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि संगीत शिक्षा हेतु उत्तर प्रदेश में जो पहला संगीत महाविद्यालय स्थापित हुआ था वह है, तो वह जो है भातखंडे संग, हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भातखंडे संगीत संस्थान लखनऊ डीम्ड विश्वविद्यालय बना, तो इसकी स्थापना कब की गई? 24 अक्टूबर सन 2000 को, 24 अक्टूबर सन 2000 को। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय इलाहाबाद विश्वविद्यालय है, यानी प्रयागराज में। तो उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है? इलाहाबाद विश्वविद्यालय है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में बायोटेक पार्क स्थापित है, तो उत्तर प्रदेश में बायोटेक पार्क कहाँ पर स्थापित है? तो यह लखनऊ में स्थापित है। अगला क्वेश्चन है कि रानी लक्ष्मीबाई बांध जो है कहाँ पर अवस्थित है? तो रानी लक्ष्मीबाई बांध बेतवा नदी पर स्थित है। कहाँ पर? बेतवा नदी पर। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी कहाँ पर स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है और काफ़ी बार रिपीट हुआ यूपी ट्रिपल एस सी में। तो उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी कहाँ पर है? सहारनपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान कहाँ स्थित है? तो केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान लखनऊ में स्थित है, ठीक है। कहाँ पर है? लखनऊ में। अगला क्वेश्चन है कि सस्य वानिकी का राष्ट्रीय शोध केंद्र कहाँ स्थित है? तो सस्य वानिकी का राष्ट्रीय शोध केंद्र झांसी में स्थित है। कहाँ पर? झांसी में सस्य वानिकी का राष्ट्रीय शोध केंद्र अवस्थित है। अगला क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर में है, राइट। यानी भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? कानपुर में है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है कि शिलाधर मृदा विज्ञान संस्थान कहाँ पर है? तो शिलाधर मृदा विज्ञान संस्थान प्रयागराज में है। अगला क्वेश्चन है कन्हैयालाल मणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान कहाँ पर है? तो कन्हैयालाल मणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान आगरा में है।
अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर जो मिलान करने वाला है, तो फ्रेंड्स यह मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको यहाँ से एक प्रश्न जरूर देखने को मिलेगा, चाहे जो यहाँ से देखने को मिल जाए। तो लकड़ी के खिलौने जो है प्रसिद्ध है किस जिले के लिए? तो वाराणसी में, ठीक है। लकड़ी के खिलौने जो है वाराणसी के लिए मतलब प्रसिद्ध है। किस उद्योग के लिए? तो वाराणसी प्रसिद्ध है लकड़ी के खिलौने के लिए। उसी प्रकार मेरठ जो है किसके लिए प्रसिद्ध है? तो खेल के सामान के लिए। और मथुरा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो पीतल की मूर्तियों के लिए प्रसिद्ध है। उसी प्रकार बरेली किसके लिए प्रसिद्ध है? तो दिया सलाई उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। तो फ्रेंड्स इसको जरूर याद रखिएगा, इनमें से आपको जरूर एक प्रश्न देखने को मिलेगा, ठीक है। वाराणसी किसके लिए प्रसिद्ध है? तो लकड़ी के खिलौने के लिए, मेरठ खेल के सामान के लिए, मथुरा पीतल की मूर्ति और बरेली दिया सलाई उद्योग के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यहाँ पर institute of technology for handicapped कहाँ पर अवस्थित है? तो doctor Ambedkar institute of technology for handicapped Kanpur में स्थित है। कहाँ पर है? कानपुर में। नेक्स्ट एंड लास्ट है कि रेणुकूट में जो है रेनी रेणुकूट, ठीक है, वह किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो एल्यूमिनियम के लिए। उसी प्रकार ऋषिकेश जो है यह किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो यह एंटीबायोटिक के लिए। और मेरठ किसके लिए प्रसिद्ध है? तो खेल के सामान के लिए। और अलीगढ़ किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ताले के लिए, ठीक है। तो ये वाला प्रश्न भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो एक बार फिर से दिखा देते हैं कि रेणुकूट किसके लिए प्रसिद्ध है? तो एल्यूमिनियम के लिए। ऋषिकेश जो है किसके लिए प्रसिद्ध है? एंटीबायोटिक के लिए। और मेरठ किसके लिए प्रसिद्ध है? तो खेल के सामान के लिए। और अलीगढ़ किसके लिए प्रसिद्ध है? ताले के लिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ से हमने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को कवर किया। तो फ्रेंड्स यह वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।